Hello friends, welcome to Watcher Addictive. आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं जर्मन थ्रिलर मूवी को, जिसका नाम है Kidnapping Stella, जिसे डायरेक्ट किया था थॉमस सीवेन ने। और बात करें इसकी I M D B rating के बारे में, जो है four point eight out of ten star. Movie के स्टार्ट होते ही हम दो लोगों को शॉपिंग करते हुए देखते हैं। ये शॉपिंग कुछ अजीब तरीके की थी। इसमें ड्रिलिंग का सामान था और रूम को साउंड प्रूफ करने के लिए बहुत सारी चीज़ें थीं। एक घर में आने के बाद उन्होंने रूम को साउंड प्रूफ कर दिया और उसमें बेड भी लगा दिया। जंगल में वो एक लोकेशन पर जाकर उसे मार्क करते हैं। उनके पास एक वैन थी, उसे भी वो साउंड प्रूफ बनाते हैं। उनके पास एक बैग था जिसमें रस्सी, पट्टी और गन थी। इसके बाद हम उन्हें अपनी वैन के अंदर एक जगह पर नज़र रखते हुए देखते हैं। फिर इसके बाद इन्होंने मास्क पहने और एक लड़की वहाँ से जा रही थी, उसे वो किडनैप कर लेते हैं और गाड़ी में ले जाकर उसके हाथ पैर बांध देते हैं। लास्ट सीन में हमने जो रूम देखा था, ये उस लड़की को उस रूम के अंदर लाते हैं और फिर उस लड़की को बेड पर बांध देते हैं। ये उसके कुछ कपड़े निकालते हैं और उसके फ़ोटोग्राफ्स ले लेते हैं और फिर उसे दूसरे कपड़े पहना देते हैं। वो काफ़ी स्ट्रगल करती है लेकिन वो कुछ नहीं कर पाती। इसके बाद वो उसे रूम के अंदर बंद करके चले जाते हैं। कुछ टाइम बाद एक किडनैपर उसके पास आता है और वो उसे कहता है, तुम अपने फादर का नंबर और ईमेल आईडी मुझे दो, हमें तुम्हारे बदले में बहुत सारे पैसे चाहिए। अगर उन्होंने पैसे दे दिए तो तुम सही सलामत रहोगी और थोड़ी देर में अपने घर पहुंच जाओगी। ईमेल एड्रेस और नंबर लेने के बाद वो रूम से बाहर आ जाते हैं। इनमें से एक किडनैपर जिसके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं था, सिर्फ एक बार जेल गया था, उसका नाम टॉम था। और दूसरा किडनैपर काफ़ी बार जेल में होकर आया था, उसका नाम विक था। विक टॉम से पूछता है, क्या तुम डर रहे हो, सब कुछ ठीक होगा। इन्होंने फिर स्टेला का मोबाइल लेकर उसे बंद कर दिया। ये लोग स्टेला के फादर को एक ईमेल भेजते हैं जिसमें टू मिलियन डॉलर इन्होंने मांगे हुए थे। अगले सीन में हम देखते हैं टॉम स्टेला के पास आता है, फिर वो उसे देखकर वापस चला जाता है। ऐसे ही एक दो दिन बीत जाते हैं। स्टेला के फादर का अब तक कोई भी रिप्लाई नहीं आया था। विक टॉम से कहता है, हमें उसे खाने के लिए कुछ देना पड़ेगा। विक स्टेला से कहता है, अब हमें तुम्हें कुछ खिलाना पिलाना पड़ेगा, इसलिए मैं तुम्हारे मुंह से टेप निकालने वाला हूँ। अगर तुम चिल्लाई तो तुम्हें किसी भी अलग जगह रखकर किसी और तरीके से ज़िंदा रखेंगे। वैसे भी तुम्हारी आवाज़ किसी को सुनाई नहीं देगी, ये रूम साउंड प्रूफ है। इसके बाद जब उसके माउथ से वो पट्टी निकाली जाती है तब वो चिल्लाने लगती है। वो फिर से उसका मुंह बंद कर देता है। विक उसे समझाता है कि तुम्हारी हेल्प करने के लिए हम दो ही लोग हैं, इसलिए चिल्लाओ मत। वो कहता है, अगर तुम्हें टॉयलेट की ज़रूरत होगी तो तुम हमें एक नंबर दो नंबर इशारे से बोल देना। स्टेला को टॉयलेट करना था, इसलिए वो उसे अपनी फिंगर से बता देती है। उसे यही बेड पर करना पड़ता है। ये सारी चीज़ें होने के बाद टॉम को हम ज़रा डिस्टर्ब देखते हैं। ये बात विक को पता थी। वो पूछता है, तुम खाना क्यों नहीं खा रहे? टॉम कहता है, मेरा मूड नहीं है। विक कहता है, तुम्हें सही तरह से अपना ख्याल रखना पड़ेगा।
वरना हम प्लान को अंजाम नहीं दे पाएंगे। टॉम फिर भी नहीं खा रहा था, इसलिए वो ज़बरदस्ती उसके मुंह में खाना भरता है। विक उसे कहता है, हमने सब कुछ प्लानिंग की है, सारी चीज़ें परफेक्ट हो रही हैं, लेकिन फिर भी तुम अपने आप पर डाउट कर रहे हो। तुम्हें लगता है हमारा प्लान फेल हो जाएगा, इस वजह से तुम खाना नहीं खा रहे थे। मेरे साथ बोलो कि हम इसे करके रहेंगे। टॉम भी यही बात रिपीट करता है। विक के बाहर जाने के बाद वो स्टेला की फ़ोटो देखकर सैड हो रहा था। उसकी तकलीफ़ उससे देखी नहीं जा रही थी। वो स्टेला से मिलने के लिए जाता है। उसके आने के बाद स्टेला उसे कहती है, मुझे बाथरूम जाना है, जिसके लिए उसे हैंडकफ्स निकालने पड़ेंगे। जब वो खड़ी होती है तब वो टॉम से कहती है, प्लीज़ उस तरफ देखो, मैं तुम्हारे सामने ये नहीं कर सकती। टॉम के दूसरी तरफ देखने पर स्टेला बाल्टी उठाकर उसे मारती है, जिससे उसकी गन नीचे गिर जाती है और स्टेला उसे उठा लेती है और वो उसे दूसरे हैंडकफ्स की कीज़ मांगती है। टॉम उसके पास आता है और उससे गन छीनने की कोशिश करता है। तभी स्टेला गन चला देती है और उसी टाइम टॉम का मास्क भी उतर जाता है। वो उसे देखकर सरप्राइज हो जाती है, क्योंकि एक्चुअल में वो टॉम को जानती थी। वो उससे पूछती है, तुमने ये सब क्यों किया? टॉम कहता है, तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, तुम यहाँ से नहीं जा सकती, ये गन मुझे दे दो। स्टेला कहती है, प्लीज़ रुक जाओ, मुझे कुछ कहना है। लेकिन इससे पहले टॉम ने स्टेला से गन छीन ली। टॉम जल्दी से उसे फिर से बांध देता है। टॉम कहता है, ये सब तुम्हारी ही गलती है, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया। वो कहता है, अगर विक को ये पता चला तो वो हम दोनों को मार डालेगा। थोड़ी देर में विक वापस आता है, लेकिन अब तक स्टेला के फादर पैसे देने के लिए माने नहीं थे। इस वजह से अब विक के पास एक दूसरा प्लान था और टॉम से कहता है, कल का दिन एग्जॉस्टिंग होगा, इसके लिए हमें रेडी होना पड़ेगा। इसके बाद हम देखते हैं वो स्टेला के रूम में कैमरा लगाते हैं। उनका प्लान था कि वो स्टेला की फिंगर कट करके ये वीडियो उसके फादर को भेजेंगे, जिससे वो डर कर सारे पैसे दे देंगे। स्टेला जब ये रियलाइज़ करती है तब वो बहुत ज़्यादा डर जाती है। स्टेला की पट्टी निकालने के बाद वो कहती है, मैं और मेरे फादर बहुत झगड़ते थे, प्लीज़ मुझे बचा लो, मैं प्रेग्नेंट हूँ। ये सुनने के बाद टॉम विक से कहता है, वीडियो बहुत अच्छी बन गई है, इसका फिंगर कट करने की हमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। उस टाइम टॉम स्टेला को बचा लेता है। अगली बार वो उसे खाना खिलाने के लिए आते हैं। विक उसे खाना खिलाता है, लेकिन स्टेला कहती है, मुझे वो दूसरे वाले से खाना है। विक मना कर देता है। स्टेला नीचे देखती है जहाँ उसे बुलेट का कवर दिखाई देता है जो उसने कल शूट किया था। अगर विक को ये बात पता चली तब वो दोनों मुसीबत में पड़ जाएंगे। टॉम उसके पास जाकर उसे उठाने की कोशिश करता है। विक कहता है, तुम ये क्या कर रहे हो? वो उसे आने नहीं दे रहा था। स्टेला का खाना होने के बाद एक स्पून उसके कवर के पास पड़ा था। टॉम स्पून उठाने के बहाने उस कवर को भी उठा लेता है। बाहर आने के बाद विक ने टॉम से पूछा, तुम नर्वस लग रहे हो, ऐसा क्या हुआ है? टॉम कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। टॉम जल्दी से टॉयलेट जाता है। बुलेट कवर को जल्दी से फ्लश करने की कोशिश करता है, लेकिन वो फ्लश नहीं हो रहा था, उसे बहुत टाइम लग रहा था।
तब बिक पूछता है क्या हुआ। बिक के प्रेशर में वो ब्लड कवर को निगल लेता है। इसके बाद टॉम स्टेला के पास आता है और पूछता है तुमने ऐसा क्यों कहा कि तुम प्रेग्नेंट हो। स्टेला कहती है मैं सच में प्रेग्नेंट हूँ और ये बेबी तुम्हारा है। वो उसकी बात नहीं मान रहा था। तब स्टेला कहती है मेरे पास आओ और उसे फील करो। इसे फील करने के बाद टॉम ने स्टेला से पूछा तुमने मुझे बताया क्यों नहीं। स्टेला कहती है कभी भी तुम डिपेंडेबल नहीं थे, जब भी तुम्हारी ज़रूरत हो तब तुम भाग जाते थे। तुम्हारे जेल जाने के बाद मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, मुझे लगा इस बीबी को तुम्हारे साय से भी दूर रखना ही ठीक होगा। स्टेला कहती है तुमने मुझे चूज़ क्यों किया। टॉम कहता है मैं और मेरा पार्टनर जेल में मिले थे, हमने वहीं पर किडनैपिंग की प्लानिंग की थी और मैंने ही तुम्हारा नाम सजेस्ट किया था। मैं तुम पर बहुत ज़्यादा गुस्सा था, तुम जेल में मुझसे एक बार भी मिलने नहीं आई, बिना कुछ बताए मेरी लाइफ से चली गई और अब तुम झूठ भी कह रही हो। स्टेला कहती है मेरे मोबाइल में देखो, उसमें रिपोर्ट है। टॉम जाकर स्टेला का मोबाइल ऑन करने वाला था, लेकिन उसने रियलाइज़ किया अगर स्टेला का मोबाइल ऑन होता है तो पुलिस को इसकी लोकेशन पता चल जाएगी। तब उसने मोबाइल ऑन नहीं किया। इसके बाद हम देखते हैं अचानक से स्टेला को उल्टी आने लग गई थी। टॉम पास आता है और उसके हाथ निकाल देता है। स्टेला उल्टी करती है, टॉम उसे संभालता है, जिससे ये दोनों काफ़ी करीब आ गए थे। वो उसके साथ इंटीमेट होने वाला था, लेकिन स्टेला ने चालाकी से उसे हैंडकफ्स पहना दिए। वो भागने की कोशिश करती है, लेकिन ये पूरा प्लेस लॉक था। स्टेला ने अपना मोबाइल लेकर पुलिस को कॉल किया। पुलिस को ढूंढने के लिए उसकी लोकेशन की ज़रूरत थी, लेकिन लोकेशन उसे पता नहीं थी। वो रियलाइज़ करती है कि शायद टॉम के पास है। कीज़ नीचे गिर गई थी। टॉम उसे लेने की कोशिश कर रहा था। स्टेला फ़ोन कट करके उसके पास आ रही थी। टॉम हैंडकफ से निकलने की बहुत कोशिश करता है और ये हैंडकफ्स निकल भी रही थी। स्टेला जैसे ही कीज़ लेने के लिए उसके पास आई, वो हैंडकफ से हाथ निकालकर उसके मुंह पर ज़ोर से मारता है, जिससे वो बेहोश हो जाती है। टॉम ने उसे फिर से बांध दिया। स्टेला को मारने के बाद टॉम को बुरा लगता है। कुछ टाइम बाद बिक बाहर से आता है और वो कहता है अब स्टेला के फादर पैसे देने वाले हैं, हम कल जाएंगे और पैसे लेकर आएंगे। ये दोनों आज बहुत ही खुश नज़र आ रहे थे। पैसे लेकर वो क्या करेंगे इसकी प्लानिंग करने लगते हैं। अगले दिन विक टॉम से कहता है जाकर गाड़ी को रेडी करो। वो स्टेला को लेने के लिए आया, उसके हैंडकफ्स निकाले। तभी वो स्टेला के पास मोबाइल नोटिस करता है जो कि ऑन था। उसने हिस्ट्री चेक की जिसमें पुलिस को कॉल किया गया था। ये सारी चीज़ें वो समझ नहीं पाता कि स्टेला के पास मोबाइल कैसे आया, वो यहाँ से निकली कैसे। स्टेला के पास मोबाइल एक ही केस में आ सकता है अगर टॉम उसे देगा, लेकिन वो फिगर आउट नहीं कर पाता टॉम ने ऐसा क्यों किया होगा। विक ने स्टेला को बहुत मारा। जो कुछ भी हुआ था स्टेला उसे सब कुछ सच बता देती है। ये स्टोरी कंफर्म करने के लिए स्टेला ने टॉम पर जो गोली चलाई थी वो गोली उसे अटकी हुई मिल जाती है। इसी के दूसरी तरफ हम देखते हैं टॉम जब गाड़ी रेडी कर रहा था तब स्टेला के बैग में उसे प्रेगनेंसी की रिपोर्ट मिल जाती है। इस रिपोर्ट से उसे कंफर्म हो चुका था कि स्टेला एक्चुअल में प्रेग्नेंट है। उसे अब तक सारी चीज़ें झूठी लग रही थीं। ये बात जानने के बाद वो और भी ज़्यादा कंफ्यूज हो गया कि अब उसे करना क्या होगा। स्टेला को फिर से बांधकर बिग टॉम से पूछता है मुझे एक बात बताओ, तुमने उसे चूज़ क्यों किया?
टॉम कहता है वो अमीर थी और हम दोनों ने मिलकर इसे चूज़ किया, मैंने सिर्फ तुम्हें इसकी इमेज दिखाई थी। विक ने टॉम से कहा हमें एक दूसरे के साथ ऑनेस्ट होना चाहिए, हम कोई भी चीज़ एक दूसरे से नहीं छिपाएंगे। टॉम भी इसके लिए हाँ कहता है। विक को पता था कि वो टॉम पर अब ट्रस्ट नहीं कर सकता। ये दोनों स्टेला के पास आते हैं और उसे गाड़ी में ले जाकर एक लोकेशन पर जाकर रुकते हैं। नदी के पास एक घर में उन्होंने उसे बंद कर दिया। उनके पास पहले से ही प्लान था कि स्टेला को जब भी होश आएगा तब उसके पास चाबी होगी, वो अपने आप को खोलकर यहाँ से चली जाएगी। लेकिन अब विक ने प्लान चेंज कर दिया था। वो कहता है अब हमारे पास चाबी होगी और तुम मेरे साथ चल रहे हो। टॉम थोड़ा टेंशन में आ जाता है, लेकिन विक को शक ना हो इसलिए उसे साथ जाना पड़ता है। इसके बाद ये दोनों अपने तय किए हुए लोकेशन पर आए, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं था। आसपास कहीं पर पैसे नहीं दिख रहे थे। टॉम कहता है शायद हमें फ्रेम किया जा रहा है। विक कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने पहले ही लोकेशन चेंज कर दी थी। मुझे तुम्हारे और स्टेला के बारे में सब कुछ पता है। मैंने तुम्हें पहले ही चांस दिया था, तुम पहले ही अगर मुझे ऑनेस्टली बता देते तो तुम बच जाते। स्टेला और उसके बच्चे को मैं मार दूंगा और इसके जिम्मेदार तुम होगे। विक टॉम को शूट करने ही वाला था, लेकिन टॉम उस पर हमला करके वहां से भागने लगता है। वो भाग ही रहा था तभी विक दूर से उस पर गोली चला देता है। वो थोड़ा घायल तो हो गया था लेकिन फिर भी यहाँ से भाग जाता है। विक ने जो अलग लोकेशन सेट की थी वो वहाँ से पैसे लेकर आता है। उसका प्लान सक्सेसफुल हो चुका था। रात में वो स्टेला को मारने के लिए आता है। वो उसे कहता है मैं तुम्हें एक मेडिसिन दूंगा जिससे तुम्हारी डेथ होगी, लेकिन तुम कुछ भी फील नहीं करोगी। वो उसे देने ही वाला था, लेकिन पीछे से आकर टॉम ने उस पर हमला कर दिया। वो जख्मी था लेकिन स्टेला को बचाने के लिए वहां पर आ गया था। विक के पास गन थी इसलिए वो सिचुएशन को फिर से कंट्रोल कर लेता है। वो टॉम को एक और गोली मारता है और उसे कहता है तुमने सारी चीज़ें बर्बाद कर दी। वो उसे फाइनल गोली मारने ही वाला था तभी स्टेला ने उसे पैर से मारकर नीचे गिरा दिया। विक की गन टॉम ने उठा ली और उसे शूट करके मार देता है। टॉम इंजर्ड था इसलिए बेहोश होने लगता है। स्टेला के हैंडकफ्स की चाबी विक के पास थी। बहुत स्ट्रगल करने के बाद टॉम को चाबी लेकर स्टेला को दे देता है। स्टेला अपने आप को छुड़ा लेती है, लेकिन टॉम की अब डेथ हो चुकी थी। वो बाहर आई और गाड़ी में बैठी, तब उसे सारे पैसे मिल जाते हैं। स्टेला की अपने फादर के साथ बनती नहीं थी। वो किडनैप हुई फिर भी फादर उसे पैसे नहीं देने वाले थे। अब वो उनके पास नहीं जा सकती। ये पैसे लेकर वो एक न्यू लाइफ स्टार्ट करती है। यहीं पर मूवी एंड हो जाती है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।